पहले जब उनकी सरकार थी उन्होंने कहा था कि देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है।
झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो।
नमस्कार दोस्तों, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की फर्जी खबरें भक्त मंडली बोलती है तो चलता है, ट्रोलर्स बोलते हैं वो भी चलता है, भाजपा के नेता कार्यकर्ता बोलते हैं तब भी चलता है, लेकिन अगर खुद प्रधानमंत्री सरेआम मंच पर खड़े होकर सफेद झूठ बोलने लगे तो आप क्या कहेंगे? आप क्या कहेंगे वो हमें कमेंट सेक्शन में आप लिखकर बताइएगा। लेकिन आपको बता दें कि देश की जनता पीएम नरेंद्र मोदी को झूठा कह रही है। असल में दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को Rajasthan में Congress पर निशाना साधते हुए कहा कि अगर Congress सत्ता में आती है तो वो लोगों की संपत्ति को मुसलमानों में बांट देगी। पीएम मोदी ने पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के 2006 के एक बयान का जिक्र भी किया था। उन्होंने दावा किया कि मनमोहन सिंह ने कहा था कि देश की संपत्ति का पहला हक मुसलमानों का है। सुनिए
पहले जब उनकी सरकार थी उन्होंने कहा था कि देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है।
दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मनमोहन सिंह के जिस बयान की बात कर रहे हैं वो पहले भी कई बार चर्चा में आ चुका है। तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने साल 2006 में राष्ट्रीय विकास परिषद की एक बैठक में ये भाषण दिया था। उस दौरान उन्होंने क्या कहा था, साफ शब्दों में हम आपको बताते हैं, सुनिए। मनमोहन सिंह ने कहा था, मेरा मानना है कि हमारी सामूहिक प्राथमिकताएं स्पष्ट हैं। कृषि, सिंचाई, जल संसाधन, स्वास्थ्य, शिक्षा, ग्रामीण बुनियादी ढांचे में महत्वपूर्ण निवेश और सामान्य बुनियादी ढांचे के लिए आवश्यक सार्वजनिक निवेश की जरूरतें, साथ ही अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्गों के उत्थान के लिए कार्यक्रम, अल्पसंख्यक और महिलाएं और बच्चों के लिए कार्यक्रम। अनुसूचित जातियों और जनजातियों को पूर्व जीवित करने की जरूरत है। हमें नई योजनाएं लाकर ये सुनिश्चित करना होगा कि अल्पसंख्यकों का और खास करके मुसलमानों का भी उत्थान हो सके, विकास का फायदा मिल सके। इन सभी का संसाधनों पर पहला दावा होना चाहिए। केंद्र के पास बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं और ओवरऑल संसाधनों की उपलब्धता में सबकी जरूरतों का समावेश करना चाहिए। दोस्तों, ध्यान देने वाली बात यह है कि मनमोहन सिंह ने यह भाषण अंग्रेजी में दिया था और उन्होंने अधिकार या फिर हक शब्द का कहीं पर भी इस्तेमाल नहीं किया है, जैसे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दावा किया। उन्होंने अंग्रेजी में क्लेम शब्द का इस्तेमाल किया था। अब ध्यान से सुनिए।
They must have the first claim on our resources.
दोस्तों, पहले भी इस बयान की सच्चाई कई बार सामने आ चुकी है। कई बार बयान को गलत तरह से पेश करके भाजपा इसे भुनाने की कोशिश भी कर चुकी है, लेकिन आज खुद प्रधानमंत्री मोदी चुनाव से ठीक पहले इस भाषण का इस्तेमाल कर रहे हैं।
हैरानी की बात तो यह है कि पीएम मोदी मुसलमानों को ज्यादा बच्चे पैदा करने वाला, घुसपैठिया और अर्बन नक्सल बता रहे हैं। कुछ समय पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद को इन्हीं मुसलमानों का भाईजान बता रहे थे, लेकिन चुनाव आते ही सत्ता खोने का डर बढ़ता जा रहा है। हालांकि दोस्तों, विपक्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस भाषण की कड़ी आलोचना कर रहा है और कह रहा है कि प्रधानमंत्री नफरत के बीज बो रहे हैं। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने एक्स पर लिखा है, पहले चरण के मतदान में निराशा हाथ लगने के बाद नरेंद्र मोदी के झूठ का स्तर इतना गिर गया है कि घबराकर वो अब जनता को मुद्दों से भटकाना चाहते हैं। कांग्रेस के क्रांतिकारी मैनिफेस्टो को मिल रहे अपार समर्थन के रुझान आने शुरू हो गए हैं। देश अब अपने मुद्दों पर वोट करेगा, अपने रोजगार, अपने परिवार और अपने भविष्य के लिए वोट करेगा। भारत भटकेगा नहीं। कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने कहा कि प्रधानमंत्री को चुनौती है कि हमारे घोषणा पत्र में कहीं भी हिंदू मुस्लिम लिखा हो तो दिखा दें। इस तरीके का हल्कापन आपकी मानसिकता में, आपके राजनैतिक संस्कारों में है। हमने तो युवाओं, महिलाओं, किसानों, आदिवासियों, मध्य वर्ग, श्रमिकों को न्याय की बात कही है, आपको इससे आपत्ति है। इसके अलावा श्रीनिवास बीवी ने मोदी जी के भाषण के बारे में क्या कहा है वो भी देखिए। उन्होंने लिखा है कि ये देश का दुर्भाग्य है कि ये व्यक्ति इस देश का प्रधानमंत्री है और उससे भी बड़ी त्रासदी है कि भारत का चुनाव आयोग अब जिंदा नहीं रहा। हार की बौखलाहट के चलते खुलेआम भारत के प्रधानमंत्री नफरत का बीज बो रहे हैं। मनमोहन सिंह जी के 18 साल पुराने अधूरे बयान को मिसकोट करते ध्रुवीकरण कर रहे हैं, लेकिन चुनाव आयोग मोदी का परिवार, जिसे इन्होंने कहा है, नतमस्तक है। इसके अलावा पीएम मोदी को झूठा कहते हुए जनता क्या कुछ कह रही है, क्या ट्रेंड चला रही है, वो भी देख लीजिए। एक पेज से ट्वीट किया गया है कि वोट हासिल करने के लिए मोदी हर संभव कोशिश कर रहे हैं, हिंदू मुस्लिम कार्ड खेल रहे हैं, लेकिन वो चुनाव में हार रहे हैं। आइए शोर को खत्म करें और उस पर ध्यान केंद्रित करें जो वास्तव में मायने रखता है, भागीदारी, बेरोजगारी और महंगाई। वहीं एक और पेज ने लिखा है कि सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश के प्रधानमंत्री द्वारा भारतीय मुसलमानों को घुसपैठिया कहना वाकई शर्मनाक है, इतनी नफरत क्यों? वहीं अश्विनी सोनी लिखते हैं कि अपने 10 साल के काम गिनाने की जगह हिंदू मुस्लिम कर रहे में लगे हैं। मैं साफ कह रहा हूं कि जीरो इज्जत है इस व्यक्ति के लिए। अब दोस्तों, दावा किया जा रहा है कि नरेंद्र मोदी का नफरत भरा भाषण अब तक का सबसे बड़ा सेल्फ गोल साबित हो रहा है। इससे न केवल अल्पसंख्यकों के वोट बीजेपी के खिलाफ एकजुट हो सकते हैं, बल्कि दलित समुदाय पर भी इसका असर पड़ सकता है। ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि भाजपा नेताओं के दावे की वजह से दलित समुदाय पहले से ही इस भ्रम में है कि अगर इनकी सत्ता वापस आती है तो भाजपा बाबा साहेब के संविधान को बदल सकती है। लेकिन कल का भाषण दलितों के लिए भी एक चेतावनी बनकर साबित हो सकता है। उन्हें डर है कि अल्पसंख्यकों के बाद उनके साथ भी ऐसी नफरत वाली राजनीति हो सकती है। खैर, आप पीएम मोदी के इस भाषण के बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।